सब्सक्राइब कीजिए हमारे मोर इनिर्टिकल चैनल को और दबा जीजिए इस गंटे को ताकि आपको मिल सके हमारी लेटस वीडियो सबसे पहले नमस्का दोस्तों आप सभी का स्वागत है दोस्तों बहुत सारे वीडियो में पॉमेट आई कि आप मल्टी मिटर पर एक वीडियो बनाएए तो यह वीडियो मेंने मल्टी मिटर पर बनाया है थोड़ा वीडियो बड़ा बन गया है लेकिन 100% गैरंटी के साथ बोलता हूं कि यह वीडियो पूरा देखिए ताकि आप मल्टी मिटर के सारे फंक्शन समझ जाए और मल्टी मिटर को आसाने से यूज कैसा करना है वह सीख जाए आज मल्टी मिटर से AC वोल्टेज, DC वोल्टेज, AC एमपियर, DC एमपियर, रजिस्टर, ट्रांजिस्टर और कंटिनुटी टेस्ट से डायोट, कैपिशिटर, LED, स्वीच, वायर कैसे चेक करते हैं वो बताऊंगा तो चलिए शरू करते हैं दोस्तो बजार में तो बहुत सारी रेंज के मल्टी मिटर मिलते हैं, मेरे पास यह तीन मल्टी मिटर है, मैं आपको यह मल्टी मिटर यूज करने की सला दूंगा, क्यूंकि इसमें सब कुछ सिंपल तरीके से बताये हुआ है, और आप सीख रहे हैं तो इससे बढ़ी मल्ट मिटर कोई नहीं हो सकता, आप मल्टी मिटर को यूज करना सीख जाएगे, उसके बाद बड़ी रेंज के आप मल्टी मिटर ले सकते हैं,तो दोस्तों मैं मल्टी मिटर की प्राइस बता देता हूँ, तो यह मल्टी मितर की प्राइस है 500,000 रूपे, यह आपको 25 में और यह ब्लेक वाला है और नेगिटिव प्रॉब्स है तो हमें करना क्या है कि यह जो नेगिटिव प्रॉब्स है उसको हमें common पर ही set कर देना है यह दोस्तों आपको याद रखना है कि जो नेगिटिव प्रॉब्स है उसको हम common में ही रख देंगे और यह positive प्रॉब्स है उसक को सेट करना है है कि और सबसे पहले में आपको ऐसी वल्डेच कैसे चेक करना है वूदा था खूंथ आपके मिटर के पॉइंटर को साथ सो पचास व स्पहें रखिए और इधर किर nhu स्टेज है तो आप 200 वैल्ट पर रखेंगे तो क्या है की वैल्टेज सौ्ण नहीं होगा क्यूंकि हमारे घर पे 220 से 240 तक वीटेज आथा है तो क्या है कि ऑस से थोड़ा ज्यादा वॉल्टेज टो हमें ये मीटर को सेट करना है तो यह पोजिटीव प्रॉप्श और نेगतिव प्रोब्स को हम यह सोकेट में डालेंगे यह देखिए दोस्तों कितना आ रहा है 235-36 अगर हम इसको 200 पर रखते हैं तो देखिए गाँ यह नहीं आएगा क्या है कि 200 वोल्टेज से इसमें ज्यादा वोल्टेज आ रहे हैं तो यह अलग-अलग देखिए रीडिंग्स हो कर रह है तो यह 235-36 तो आमने ऐसी वोल्टेज चेक किया अब हमें डिसी वोल्टेज के कैसे करना है वह आपको बताऊंगा तो ठीक है अब मेरे पास दो तरकी बैटरी ए एक 9 वॉल्ट किया और एक 1.5 वोल्ट की है तो पहले हम 9 वोल्ट की बेटरी चेक करते हैं तो 9 वोल्ट की बेटरी चेक करने के लिए हमें क्या करना है कि सिंपल हमें इदर 20 पे रखना है क्या है कि हमारे पास 9 वोल्ट की बेटरी है तो ये 20 तक की रेंज में चेक हो जाएगा तो यह pointer को मैंने DC voltage पे रखा है और यह 9 volt की बेटरियम चेक करते हैं यह देखी कितना आ रहा है 8.94 देकिन यह देखी यह voltage जो DC voltage 8.95 आ रहा है वो माइनस में आ रहा है तो हमसे क्या गलती हुई कि हमने यह positive terminal में negative props लगा है और negative terminal में positive props लगा है तो हम क्या करेंगे कि यह props से हम उसको उल्टा देते हैं ठीके अब आ रहा है सही तरीके से 8.96 या 95 जो तो दोस्तो इस तरीके से आप DC voltage चेक कर सकते हैं तो मेरे पास एक और बेटरी है 1.5 की वो हम चेक करते हैं देखी दोस्तो 1.44 ठीके इस तरीके से आप DC voltage आसानी से चेक कर सकते हैं दोस्तो अगर 20 voltage से ज्यादा होगा तो आपको 200 यहाँ पर सेट करना है अगर 200 voltage से ज्यादा DC voltage हमें चेक करना है तो हमें यह 1000 पर रखना है ठीके यह तो बात होगी AC voltage और DC voltage अब हमें register कैसे चेक करना है वो देख तो अब हमें register कैसे चेक करना है है वो हम देखते हैं तो हमें पॉइंटर को यहां पर ले जाना है यह देखिए दोस्तों यह ओम्स का निसान है ठीक है तो पहले हम दोस्तों पर ले जाएंगे और हमारे पास तीन अलग अलग वेल्यू की हो रजिस्टर्स है तो हम इसको चेक करते हैं तो पॉइंटर को मैंने तो देखिए दोस्तों इसमें कुछ वैल्यूस हो नहीं हो रही तो मैं क्या करूंगा कि पॉइंटर को एक स्टेप आगे लूँगा यह देखिए यह कितना दिखा रहा है 994 मतलब कि यह हमारा हंड्रेट हंड्रेट ओम्स का रेजिस्टर है ठीक है और हम अब यह तीसरा रेजिस्टर चेक करते हैं यह वैल्यू नहीं दिखा रहा है तो हम एक पॉइंटर को एक स्टेप आगे लेंगे अब भी नहीं दिखा रहा है तो हम एक स्टेप और आगे लेंगे दिखिए दोस्तो यह कितना दिख रहा है 98.6 तो यह हमारा रेजिस्टर हंड्रेट के का है ठीक है तो दोस्तों इसी तरीके से हम हम रजिस्टर की वैल्यू देख सकते हैं, अब हमें टांजिस्टर कैसे चेक करना है, वह मैं आपको दिखाता हूँ, अब बात करते हैं टांजिस्टर की, तो टांजिस्टर दो टाइप के होते हैं, PNP और NPN, हमारे पास NPN टांजिस्टर है, तो टांजिस्टर को हम चेक कैसे चेक करेंगे और अगर हमारे पास PNP transistor होता तो इधर चेक करेंगे तो क्या करना है कि NPN transistor है उसको हम यह रहा emitter base collector तो यह रहा emitter base collector तो हमको इसको emitter base collector में डालना है ठीक है यह मैंने emitter base collector में डाल तो यह देखिए यह बीटा के value बता रहा है तो अब बीटा के value हमें मिलेगी तो यह हमारा transistor एक्तम सही है ठीक है तो अब continuity test करने के लिए हमें यह pointer को यह continuity पर रखना है यह जो symbol दिख रहा है वहाँ पर अब continuity पर हम बहुत सारी चीज़ टेस्ट कर सकते हैं तो पहले हम continuity पर diode test करते हैं तो दोस्तों यह diode है यह देखिए जो यह silver वारा है वह minus है और यह black है वह plus है जो silver है वह cathode है और यह जो black है वह anode है अब इसके plus terminal को plus props में रखेंगे और minus terminal को minus props में रखेंगे ठीक है तो यह मैंने red कर दिया और यह तो देखिए दोस्तों इसमें reading show हो रही है ठीक है अब हमें इसको उल्टा करते है तो meter में reading show नहीं हो रही है मतलब कि हमारे यह diode है working condition में है ठीक है दोस्तों डायोट की दोनों साइट से reading show होगी तो भी डायोट खराब है और डायोट की दोनों साइट से reading show नहीं होगी तो भी डायोट है और यह बड़ा टर्मिनल है वो प्लस है तो मेरे पास दो LED है तो हम टेस्ट करते हैं कि हमारे LED वरकिंग कंडिशन में है या नहीं है तो यह माइनस टर्मिनल को हम माइनस थ्रोड में रखेंगे और यह प्लस टर्मिनल को हम प्लस थ्रोड में रखेंगे तो यहाँ पे कुछ रिडिंग सो हो रहा है लेकिन LED ग्लो नहीं करी मतलब कि हमारी यह LED खराब है और दूसरी हमारे पास यह LED है ठीक है तो यह LED हम चेक करते हैं उसमें भी ऐसा ही करेंगे माइनस थ्रोड को माइनस में और प्लस थ्रोड को प्लस में यह देखी दोस्तो आमारी LED ग्लो नहीं यह च्काल पहले है मतलब कि यह हमारी LED सही है ठीक है तो अभ हम कैपिसिटर की बात करेंगे दोस्तो चैपिसिटर में भी ऐसा ही है यह जो प्लस टर्मिनल है वो बड़ा है और यह minus terminal है वो छोटा है यानि कि यह बड़ा वाला है वो anode है और यह छोटा वाला है वो cathode है तो इसमें भी हम ऐसा करेंगे कि plus terminal को हो यह वो plus throat के साथ जोड़ेंगे और minus terminal को हम minus throat के साथ जोड़ेंगे तो देखिए मीटर में कुछ reading सो हो रही है और बाद में एक हो गया मतलब की capacitor चार्ज एकतम सही तरीके से हो रहा है अब capacitor discharge सही तरीके से हो रहा है या नहीं हो रहा है वो देखने के लिए हम capacitor के दोनों plus और minus terminal को LED के plus और minus terminal के साथ connect करेंगे अगर कुछ second के लिए LED glow होगी तो हमारा capacitor सही होगा यह देखिए दोस्तों मैंने capacitor के plus terminal के साथ LED का plus terminal और minus terminal के साथ LED का minus terminal connect किया तो LED glow होई मतलब की capacitor working condition में है तो ऐसे आप capacitor चेक आसानी से कर सकते हैं अब continuity test में switch को कैसे test करते हैं वो बता दाओं तो पहले हमें क्या करना है कि switch को switch के दोनों terminal में यह plus और minus throat को connect कर देना है और switch को off condition में रखना है तो उसमें continuity नहीं आनी चाहिए यानि कि beep का वाज नहीं बज़ना चाहिए फिर क्या करना है कि यह हमें switch को on करना है देखिए on करने के बाद यह beep का वा जा रहा है मतलब कि continuity आ रही है इसका मतलब यह हुँए कि power इदर से पास हो जाएगा और जैसे switch हम बंद करेंगे तो पावर कट हो जाएगा ठीक है देखिए यह पावर पास हो रहा है और जैसे switch हम बंद करेंगे to power और कट हो गया इसी तरीके से स्वीच भी आप आसानी से continuity टेस्ट में चेक कर सकते हैं तो दोस्तों continuity में से हमें वायर कैसे चेक करना है वो आपको बताऊंगा तो वायर के दोनों टर्मिनल को दोनों प्रोप्स के साथ जोड़ देना है यह देखिए यह प्रोप्स के साथ जोड़ दूँगा तो यह बीब का आवा जाएगा मतलब कि हमारा वायर एकदम सही है उसमें से पावर आसानी से पास हो सकता है और यह कहीं से भी क्रेक नहीं है अगर वायर कहीं से क्रेक होगा त तो यह देखिए दोस्तो इसमें continuity नहीं आ रही है मतलब कि हमारा wire कहीं से crack है तो इसी तरीके से हम आसानी से wire हमारा सही है या बीच में से crack है या तूट गया है वो पता लगा सकते हैं ठीक है अब DC ampere कैसे चेक करते हैं हो मैं आपको दिखाता हूँ तो यह दोस्तो यह LED है और यह battery है तो LED के positive terminal में positive और negative terminal पे battery का negative terminal रखूँगा तो यह LED glow होगी ठीक है तो अब हमें इसका ampere कैसे चेक करना है तो हमें LED की series में हमें meter के दोनों props लगने है इस तरीके से हम LED की ampere चेक कर सक है तो दोस्तों इसमें मैंने क्या किया है कि जो battery का negative है उसको मैंने LED के साथ connect कर दिया बेटरी का positive है अब यह में नेगिटिव प्रॉप्स को मैं यह हमारे लेडी के साथ रखूंगा तो यह हमाय वैल्यू वन बज़ेवा एक दिखा रहा है तो अब क्या करना है आमें वैल्यू एक्स्टेंड करने की जरूरत है मैं यहां पर 20 मिली एंपिर पर सेट करता हूं ठीक है अब यह ने ठीक है तो अब मैंने 200 पर सेट किया है यह 96 बता रहा है ठीक है दोस्तों तो इस तरीके से आप यह एमिटर को सीरिस में रखके एंपिर चेक कर सकते हैं ठीक है दोस्तों फ्रेंस यह क्लेंपोन मिटर है ऐसी एंपिर मॉल्टी मिटर से चेक नहीं करते उसके लिए क्लेंपो चेक करेंगे यह ऐसी एंपियर का सिंबोल है तो पहले हमें पॉइंटर को 20 एंपियर पे सेट करके यह जो तीन फेस दिख रहे है और वाय भी उनके हम एंपियर लेंगे यह देखिए इसमें रिडिंग्स होनी हो रही मतलब कि इसमें 20 एंपियर से ज्यादा करंट जा रहा तो यह दिखिए 179 दिखा रहा है मतलब कि इसमें 179 एंपियर जा रहा है अब हम B फेस के एंपियर चेक करेंगे इसमें 180 दिखा रहा है मतलब कि इसमें 180 तक एंपियर जा रहा है अब हम Y फेस के एंपियर चेक करेंगे तो Y फेस में 178 तक का एंपियर दिखा रहा है मतलब क कि वाइफेस में भी 178 और 9 तक का एंपया जार आओगा इस तरह आप एंपया चेक कर सकते हैं इस वीडियो में इतना ही आसा रखता हूं कि यह वीडियो में मैंने जो भी समझाया वो आप सही तरीके से समझ गए होंगे अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी आपका दि